गुड मॉर्णिंग दियर स्टूदेंस आज हम क्लास 6 के में इसका एक्जरसाइस 6B स्टार्ट करेंगे तो यहां पे कोशिंग जो है आप लोग के सामने यहां पे है एक्सपैसियज अव दा फॉलुइंग एस एट इंफ्रोपल फ्रेक्षिन यहां पे जो यहनकी उन्होंने फ्रेक्षिन दे रखें उनको हमें कंवर्ड करना है जैसे यानकी यह आप आप इससे पहले हमने डिसकस किया था यह जो है convert करना है इंप्रोपर fraction में तो उसके अलामी क्या करना होगा यहां पर हमारे पास जो 7 है उसको multiply करना है विद हमारे 5 के साथ plus करना है numerator का 4 divided by denominator में जो भी number है उससी को लिखना है यहां पर तो 75 जा 35 plus 4 divided by 7 तो 35 plus 4 that is 39 divided by 7 यह हमारा answer आ जाते हैं similarly अगर हम B की बात करें तो B जो है हमारे पास 11 2 upon 9 तो हम इसको कैसे solve करेंगे 9 को multiply करेंगे 11 के साथ plus करेंगे हमारे numerator का 2 divided by denominator में जो भी number है उसको लिखेंगे यानिकी 9 है यहां पर तो 9 11 कितना होते हैं 9 9 plus 2 divided by 9 99 plus 2 1 0 1 divided by 9 यह हमारा answer हो गया similarly बाकी question जो है आप ऐसे ही यानिकी solve कर लेंगे ऐसे ही करना है तो हम हम आते है question number 2 पे question number 2 में क्या है express each of the following S mixed fraction यहां पे जो यानिकी numbers दे गए हैं उनको हमें आप convert करना है इस in improper fractions को हमें mixed fraction में convert करना है जिसे यह पाढ़ है हमारे पस 121 divided by 10 121 upon 10 तो इस 121 upon 10 को हमें convert करना है mixed fraction में mixed fraction में convert करने के लिए 121 को 10 के साथ क्या करना है divide करना है जब divide किया तो 10 1 जा 10 2 आगे नीचे और यह 1 10 2 जा 20 reminder 1 रह जाता है अब इसको divide करने के बाद हम इसको mixed fraction में लिखते हैं कैसे हैं यह जो हमारा reminder में जो भी number रहती है उसको हम उपर यहां पर बिठाते हैं और हमारे पास जो कोशन है इसको हम यानिकी रखते हैं साइट में और हमारे पास यहां पर जो नंबह रहती है उसको नीचे ले जाते हैं तो यह हमारा बन जाते हैं mix it fraction similarly आप बी को देख लो बी हमारे पास दिया है उन्होंने 39 उपन 4 39 divided by 4 तो सबसे पहले इस 39 को अब divide कर लेंगे 4 की साथ तो फोर से डिवाइड करने पर क्या आ जाते हैं 4, 6, 24, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 4, 10, 40 हो जाते हैं तो जादा हो जाते हैं 4, 9 जा कर लेते हैं 36 9-6 that is 3 तो reminder 3 आया इसको mix it fraction में लिखने के लिए reminder को हम उपर ले जाते हैं divided by जो 4 है उसको हम नीचे लिखते हैं और हमारे पास जो quotient के 9 है तो हम कहां लिखते हैं यहाँ पर 9, 4 जा 36, 36 plus 3 that is 39 upon force यहाँ गया तो इसी तरह से बागी कोश्चेस भी आपको करनी है इसके साथ यह exercise भी complete हो जाता है अब हम आपको यहाँ पे book पे equivalent fraction क्या होता है वो यानिकी थोड़ा समझाते हैं equivalent fraction कैसे होते हैं जैसे for example fraction having the same value अगर किसी fraction का यानिकी value जो है यानिकी same आते हैं उनको हम कहते हैं equivalent fraction अब equivalent fraction कैसे यानिकी find करते हैं कैसे निकालते हैं इसके यानिकी दो method से first method यहाँ पे उन्होंने दिया गया है by multiplying it is numerator and denominator अगर हम किसी number का जैसे यहां पे 1 upon 2 है इस 1 upon 2 को उन्होंने एक same number के साथ multiply किया 1 upon 2 को multiply किया 2 के साथ numerator में और 2 के साथ denominator में multiply किया तो 1 to the 2 आया 2 to the 4 तो यह जो 2 upon 4 है यह हमारा 1 by 2 का है इक्वेलेंट fraction है similarly उन्होंने यहां पे 1 upon 2 को यहांने की और एक number से multiply किया जैसे 3 से multiply किया बोच साथ को numerator और denominator को तो 1 3 is a 3 2 3 is a 6 तो हमारे पास यहां पे जो 3 upon 6 है यह 3 upon 6 जो है 1 upon 2 की क्या है equivalent fraction है तो equivalent fraction निकालने का एक तो method यह है यानिकि same number से numerator और denominator को multiply करते हैं और दूसरा method है by dividing it is numerator and denominator by the same number तो कुई यानिकि बड़ा number हो तो उनको हम क्या करते हैं divided करते है numerator और denominator दोनुंको same number से यहां पर हम यहांने same number से multiply किया था कnd YBecause two upon four है हम अगर किसी ने पुछा हमें 2 upon 4 का equivalent fraction लिखो तो हम क्या करेंगे 2 upon 4 को या तो multiply करेंगे एक same number के साथ है तो divide करेंगे तो यहांपे हम divide करेंगे 2 upon 4 को उपर भी divide करेंगे 2 के साथ और नीचे भी divide करेंगे तो इन दोनों को जब divide के 2 और 2 को तो 1 आ गया 4 को 2 के साथ divide के तो 2 आ गया तो हमारे पास यहांपे चो 1 upon 2 है यह equivalent fraction है 2 upon 4 के similarly यहांपे थाया यानि कि 3 upon 6 3 upon 6 को equivalent fraction लिखने के लिए हम क्या करते है 3 upon 6 को divide करेंगे उपर और नीचे एक same number से चाहे आप 3 से करो चाहे 2 से करो एक same number से करना ज़रूरी है आपको किसी भी number से कर सकते हैं जिसको दोनुं side से यानि की उपर और नीचे दोनुं divide होता हो जब इस 3 को 3 के साथ divide के तो 1 आ गया इस 6 को 3 के साथ divide के तो 2 आ गया तो इस यानि की 3 upon 6 का equivalent fraction 1 by 2 आ जाते हैं तो यह हो जाता है हमारा equivalent fraction तो equivalent fraction find करने के दो method एक तो इस सेम नंबर से multiply करते हैं उपर और नीचे दोनों या तो हम second method में डिवाइड करते हैं numerator और denominator दोनों को यानि कि एक सेम नंबर से डिवाइड करते हैं और एक यहां पर topic जैसे नों ने दिया किया है cross product तो एक cross product क्या होता है अब यहां पर उन्होंने एक example दिया है जैसे 2 upon 3 and 6 upon 9 तो मैं आप लोग के यहां पर आने के रफ़े करके समझाता हूँ यह क्या है cross product उन्होंने दिया है जैसे यहां पर 2 upon 3 and 6 upon 9 cross product का मतलब है 2 upon 3 को multiply करेंगे 6 upon 9 के साथ लेकिन हम इसी तरह से यानि किसे 2 को 6 6 के साथ multiply नहीं करेंगे 3 को 9 के साथ ही multiply नहीं करेंगे इस cross product का मतलब है इस 3 को 6 के साथ multiply करना और इस 2 को 9 के साथ multiply करना तो 3 6 सा क्या हो जाते है 18 और 9 2 सा 18 और यह दोनुं साथ जो है यानि की equal आना यानि की मलब कंपल सरी नहीं यह equal आ सकते हैं not equal भी आ सकते हैं greater या यह greater या यह यानि की less आ सकते हैं यह आँ पर positive याँ पर negative भी आ सकते हैं तो main जो यानि की cross product का जो main method है वो यही है इस को यानि की इसके साथ multiply करना और इस number को इसके साथ मलब यानि की cross multiply करना cross multiply को ही इन्होंने cross product कहा है तो इस से आगे बाकि यानि की जितने भी topics या exercise बचते हैं उनको हम कल discuss करेंगे आज के लिए इतना काफी है thank you